आप में से मोर देन 80% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार वीडियोस देखते हो तो सब्सक्राइब कर दो एंड बेल वाला आइकॉन प्रेस कर दो नोटिफिकेशंस के लिए। ऑलराइट गाइस, तो आज बात करेंगे global iPhones के बारे में या तो international iphones के बारे में। international iphones एग्जैक्टली क्या होते हैं, international iphones के ऊपर क्या आपको Warranty मिलती है इंडिया में या नहीं मिलती, और क्या आप लोगों को एक global iphone परचेज करना चाहिए या नहीं। काफ़ी बार गाइस आप लोगों को ऑलरेडी मैंने अपने क्यू एन ए के सेशंस में बताया global iPhones के बारे में, लेकिन काफ़ी सारे अलग-अलग क्यू एन ए में अलग-अलग क्वेश्चंस के आंसर्स किए। तो आज सारे जो क्वेश्चंस हैं उनको एक ही वीडियो के अंदर कंबाइन करेंगे एंड जानेंगे that exactly global iPhones क्या होते हैं। सबसे पहला question guys that global iPhones exactly क्या होते हैं, तो जो international iphones होते हैं वो एग्जैक्टली क्या होते हैं। तो like the name suggest that global iPhones मतलब let's say that आप कहीं बाहर जाते हो, कहीं घूमने जाते हो, कोई और कंट्री में, दुबई में जाते हो या तो यूएसए में जाते हो या तो जापान में जाते हो, और वहाँ से अगर आप कोई आईफोन को परचेस करते हो फिर इंडिया में आके यूज़ करते हो तो उसको बोलेंगे global iPhones. या तो आप खुद पर्सनली जाके परचेस करते हो या तो आप यहाँ पे इंडिया से कोई शॉप से इंपोर्टेड आईफोन्स को परचेस करते हो तो वो हो जाएंगे global iPhones with global warranty. दूसरा क्वेश्चन है कि इधर हम लोग को पता कैसे करना है दैट जो आईफोन हम परचेस कर रहे हैं, अगर कोई शॉप से परचेस कर रहे हैं इंडिया में या तो बाहर से परचेस कर रहे हैं, तो वो कौन से कंट्री का आईफोन्स है। Because global iPhones में काफ़ी सारे आईफोन्स आते हैं, हांगकांग के आईफोन्स आते हैं, जापान के आईफोन्स आते हैं, दुबई के आईफोन्स आते हैं, यूएसए के आईफोन्स आते हैं। तो जो कोई भी आप लोग आईफोन परचेस करते हो उसका जो बॉक्स है गाइस उसके पीछे आपको एक मॉडल नंबर देखने मिलेगा और मॉडल नंबर का जो लास्ट थ्री कैरेक्टर्स है वो डिटरमाइन करेगा दैट ये जो आईफोन है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है। तो यहाँ पे गाइस मेरे पास एक दुबई का वेरिएंट iphone 13 pro का, इसका जो लास्ट का जो मॉडल के जो तीन कैरेक्टर्स है वो है ट्रिपल ए। इसी तरह सिमिलरली अगर आप एक इंडियन आईफोन को परचेज करते हो तो इंडिया का जो मॉडल नंबर है वो है H N A, model number का जो लास्ट थ्री कैरेक्टर्स है। तो यहाँ पे जो मॉडल नंबर के लास्ट थ्री कैरेक्टर्स होते हैं वो बताते हैं that exactly ये जो global iphone है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है। आप लोग मॉडल नंबर जो है वो अबाउट के सेक्शन में भी चेकआउट कर सकते हो। आईफोन को ऑन करने के बाद जनरल में सेटिंग्स में जब आप अबाउट के इन्फॉर्मेशन में जाते हो तो वहाँ से भी आप लोग मॉडल नंबर को चेकआउट कर सकते हो। और गाइस आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मॉडल नंबर का एक फुल लिस्ट देखने मिलेगा दैट कौन सा मॉडल नंबर कौन से कंट्री से बिलोंग करता है। एनीवेज गाइस अब बात करते हैं आप लोगों को क्या डिफरेंस देखने मिलता है अलग अलग कंट्रीज के मॉडल्स में। काफ़ी सारे आप लोगों को अलग अलग कंट्रीज के मॉडल्स देखने मिलते हैं। यूएसए का वेरिएंट होता है, जापान का वेरिएंट होता है, हांगकॉन्ग का वेरिएंट होता है। तो आपको कौन सा वेरिएंट जो है वो ज़्यादा कंसिडर करना चाहिए। तो यहाँ पे गाइस फिजिकल डिफरेंसेस तो आपको स्लाइट में भी देखने मिलते होंगे कंट्री वाइज अगर चेकआउट करने जाए तो। फीचर्स के मामले में तो एग्जैक्टली सारा आईफोन एग्जैक्टली सेम काम करते हैं और सेम ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करते हैं। अगर फिजिकल डिफरेंसेस के बारे में बात करें तो यूएसए का जो आईफोन होता है, जो 5G वाले जो आईफोन्स होते हैं, उनमें आपको राइट साइड में एक 5G का एडिशनल एम एम वेव वाला एंटेना बैंड देखने मिलता है, जो कि आपको और कोई ग्लोबली आईफोन के अंदर देखने नहीं मिलता।
ये बैंड गाइस सिर्फ और सिर्फ यूएसए के अंदर अवेलेबल है और कोई भी कंट्री का आप आईफोन परचेज कर लो, दुबई का ले लो, हांगकांग का ले लो, जापान का ले लो, वहाँ पे आपको ये वाला बैंड देखने नहीं मिलेगा। लेकिन गाइस 5G का जो सब सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का जो एंटीनाज आते हैं वो तो ग्लोबली सारा आईफोन्स के अंदर अवेलेबल है। तो अगर आप iphone 12 सीरीज लेते हो या तो 13 सीरीज लेते हो तो बस आपको एम एम वेव का बैंड देखने नहीं मिलता। लेकिन गाइस इंडिया में कोई मतलब भी नहीं है एम एम वेव का जो 5G बैंड वाला आईफोन यूज़ करके, बिकॉज यहाँ पे तो जो नॉर्मल 5G है वो भी अभी तक आया नहीं है। इसके अलावा अगर हांगकांग के आईफोन्स के बारे में बात करें तो हांगकांग के आईफोन्स के अंदर भी आप लोग को फिजिकल कुछ डिफरेंस देखने मिलता है। अभी एक्जैक्टली क्या डिफरेंस देखने मिलता है तो हांगकांग के आईफोन्स के अंदर आपको फिजिकल डुअल सिम कार्ड का ट्रे देखने मिलता है, जो कि और कोई ग्लोबली आपको आईफोन्स के ऊपर देखने नहीं मिलता। जैसे कि अगर इंडिया के बारे में बात करें तो डुअल सिम कार्ड का आपको ऑप्शन देखने मिलता है, लेकिन आप एक ई सिम कॉन्फ़िगर कर सकते हो और एक फिजिकल डुअल सिम कॉन्फ़िगर कर सकते हो। एनीवेज गाइस, अब बात करते हैं दुबई के आईफोन्स के बारे में। तो यहाँ पे दुबई के आईफोन्स के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को काफ़ी सारे कंफ्यूजन है, बिकॉज आप में से काफ़ी सारे लोग हमेशा मुझे पूछते रहते हैं दैट क्या दुबई के आईफोन्स के अंदर कोई रिस्ट्रिक्शंस अप्लाइड है, क्या दुबई के आईफोन्स के ऊपर FaceTime काम करता है या तो नहीं करता, क्या आई मैसेज काम करता है तो नहीं करता। तो आपको यहाँ पे बता दूं दैट मेरा ये जो iphone 13 pro है इसको मैंने दुबई के ऑफिशियल एप्पल स्टोर से परचेस किया था और इस पर FaceTime काफ़ी ज़बरदस्त वे में काम करता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। FaceTime का जो रिस्ट्रिक्शन है गाइस iOS 13 के बाद apple ने ऑलरेडी निकाल दिया था। तो अगर आप दुबई से कोई आईफोन को परचेस करते हो और आपकी कंट्री के अंदर गवर्नमेंट ने अगर FaceTime को रेस्ट्रिक्ट करके नहीं रखा तो आपकी कंट्री के अंदर FaceTime काम करेगा फ्लॉलेसली। तो गाइस फिजिकल डिफरेंस जो है वो तो सिर्फ यूएसए के आईफोन्स के अंदर और हांगकांग के आईफोन्स के अंदर ही देखने मिलता है। बाकी सॉफ्टवेयर वाइज तो आप ग्लोबली कहीं का भी आईफोन परचेस कर लो, आप सेम ही स्पीड पर उसको ऑपरेट कर पाओगे, सेम ही आपको नेटवर्क कनेक्टिविटी देखने मिलेगी, आप लोगों को सारे फीचर्स वगैरह जो सॉफ्टवेयर का जो एक्सपीरियंस है वो भी सेम ही मिलेगा। एनीवेज गाइस, आते हैं आज के हमारे मेन क्वेश्चन के ऊपर दैट क्या इंडिया में आपको global iPhones के ऊपर या तो international iphones के ऊपर Warranty देखने मिलता है। तो इसका आंसर गाइस येस भी है और इसका आंसर नो भी है। मैं आप लोगों को क्लियरली समझाता हूँ एग्जैक्टली इंडिया में सीन क्या है। बेसिकली गाइस, अगर आप कोई और कंट्री में जाते हो, लेट्स अज्यूम आप गए दुबई में, दुबई के मॉल ऑफ द एमिरेट्स से आपने एक आईफोन को परचेस किया और वहाँ से अगर आपने ऑफिशियल इनवॉइस को लिया है या तो आपके ईमेल के ऊपर या तो फिजिकल इनवॉइस को आप कैरी कर रहे हो, तो इंडिया में जब आप Warranty को क्लेम करने जाओगे तो जो एप्पल स्टोर वाले हैं, जो apple के ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर वाले हैं, वो आपके पास प्रूफ ऑफ परचेस मांग सकते हैं। तो प्रूफ ऑफ परचेस यहाँ पे apple के वेबसाइट के हिसाब से मे बी रिक्वायर्ड लिखा हुआ है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मोस्ट ऑफ द जो एप्पल स्टोर्स है, मोस्ट ऑफ द जो सर्विस सेंटर्स है अभी फिलहाल इंडिया के अंदर, वो आपसे प्रूफ ऑफ परचेस मांगेंगे ही मांगेंगे। विदाउट बिल, विदाउट इनवॉइस आपको इंडिया के अंदर Warranty नहीं मिलेगी international iphones के ऊपर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो यहाँ पे गाइस अगर आपने कोई और कंट्री से आईफोन को परचेस किया है, कोई इंटरनेशनल वेरिएंट का आईफोन परचेस किया है और आपके पास उसका ऑफिशियल बिल है तो आपको Warranty apple रिजेक्ट नहीं कर सकता। लेकिन अगर आपके पास ऑफिशियल इनवॉइस नहीं है तो आपकी Warranty रिजेक्ट हो सकती है। लेकिन गाइस अगर आप इंडिया से एक इंपोर्टेड आईफोन को परचेस करते हो तो यहाँ पे Warranty डिपेंड करेगी दैट आप जहां से आईफोन को परचेस कर रहे हो, आप जहां से उस इंपोर्टेड आईफोन को परचेस कर रहे हो, क्या वो आपको एक कंट्री ऑफ ओरिजिन का ऑफिशियल एप्पल स्टोर का या तो apple के ऑथोराइज्ड स्टोर का इनवॉइस प्रोवाइड करते हैं या नहीं करते।
फॉर एन एग्जाम्पल आपने स्टोर ए जो कि इंडिया से बिलोंग करता है वो आपको सेल कर रहा है दुबई के वेरिएंट का आईफोन, तो क्या वो आपको एक दुबई के ऑफिशियल एप्पल स्टोर या तो दुबई के ऑथोराइज्ड रीसेलर के पास का इनवॉइस प्रोवाइड करता है या नहीं। एनीवेज गाइस, आते हैं आज के हमारे फाइनल क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर, दैट क्या आपको एक global iphone को परचेज करना कंसिडर करना चाहिए या नहीं। अगर आप खुद जा रहे हो बाहर, इंडिया के बाहर घूमने जा रहे हो, तो वहाँ से आप परचेस करोगे तो डेफिनेटली आपका काफ़ी ज़्यादा पैसा बचेगा। जैसे कि गाइस यहाँ पे ये जो iphone 13 pro आप लोग चेकआउट कर सकते हो, इसको मैंने दुबई के एप्पल स्टोर से परचेस किया था। ये फ़ोन गाइस मुझे पड़ा है 86,000 इंडियन रुपीस में। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो पैसे का सेविंग्स हुआ है मेरा, अप्रॉक्सीमेटली कुछ 34,000 रुपीज़ मेरे यहाँ पे सेव हुए। इंडिया के अंदर इसका ऑफिशियल प्राइस है 1,20,000 रुपीज़। तो जब इतना पैसा आप बचा सकते हो तो मेरे हिसाब से आपको बचाना चाहिए। लेकिन गाइस यहाँ पे एक और क्वेश्चन आता है दैट अगर आप इंडिया से एक इंपोर्टेड आईफोन को परचेज करते हो तो फिर क्या आपको कंसिडर करना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे भी डिपेंड करेगा, अगर आपको जो कंट्री ऑफ ओरिजिन का, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, बिल मिलता है तो आपको Warranty में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर बिल नहीं मिलता, आपको इनवॉइस नहीं मिलता, तो ये डिपेंड करेगा प्राइस गैप कितना है। अगर पाँच सात हज़ार दस हज़ार रुपये का प्राइस गैप है तो आपको कंसिडर मे भी नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर पच्चीस तीस हज़ार रुपये का आपको प्राइस डिफरेंस देखने मिलता है, जो कि डिफरेंस देखने मिलता भी है इंपोर्टेड आईफोन में क्या होता है, जैसे कि इस साल guys iPhone 13 pro and max का स्टॉक काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड है, तो इंपोर्टेड आईफोन्स अभी फिलहाल काफ़ी ज़्यादा हाई कॉस्ट पे सेल हो रहे हैं। लेकिन कुछ टाइम जाने के बाद, दो चार हफ्ते पाँच हफ्ते चले जाएंगे, तो इंपोर्टेड आईफोन्स गाइस आपको पच्चीस तीस हज़ार रुपये के प्राइस गैप में देखने मिलेंगे। तो यहाँ पे गाइस प्रो ये है दैट आपको इनवॉइस तो नहीं मिल रहा, लेकिन आपके काफ़ी ज़्यादा पैसे सेव हो रहे। और दूसरा प्रो दैट जब आप सेल करने जाओगे इन आईफोन्स को तो आपका ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। क्यों ज़्यादा नुकसान नहीं होगा? बिकॉज जो इंपोर्टेड आईफोन से आपको ऑलरेडी पच्चीस तीस हज़ार रुपये सस्ते में पड़े, तो जब उनको सेल करने जाओगे तो आपका ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। इंडियन वेरिएंट को जब सेल करने जाओगे तो आपका काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन गाइस अगर आप एक इंपोर्टेड आईफोन को विदाउट बिल या तो विदाउट इनवॉइस परचेस करते हो तो एक छोटा सा रिस्क फैक्टर तो आपको दिमाग में लेके चलना ही पड़ेगा दैट कभी अगर उस आईफोन को कुछ होता है, एज सच तो आईफोन्स में कोई दिक्कत आती नहीं है, लेकिन अगर आपके नसीब बहुत ज़्यादा ख़राब हुए और कभी उस आईफोन में कुछ होता है तो मे बी आपको Warranty क्लेम करने में दिक्कत आ सकती है। तो ये एक छोटे से रिस्क फैक्टर को आपको ध्यान में रख के परचेस करना है इंपोर्टेड आईफोन्स को। उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें क्लियर होगी, लेकिन अगर इसके अलावा भी आपको और कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। तो बस ये था आज का हमारा वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना।